दोस्तों, एनटीए ने ओएमआर सीट डिस्प्ले कर दी है, इसको आप अपने लॉगिन में चेक कर सकते हैं। ओएमआर सीट के साथ में आंसर सीट और रिस्पॉन्स सीट भी डिस्प्ले है, तो आप इसको एक बार चेक कर सकते हैं। एक बार सबसे पहले ओएमआर चेक कर लें, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है आपको तो इसको चैलेंज कर सकते हैं। इसके बाद में आप रिस्पॉन्स सीट से अपने ओएमआर को टेली करें और इसके बाद में जो एनटीए ने आपके आंसर कैप्चर किए हैं उसको एक बार अच्छी तरह से टेली कर लें। तो इन सबको टेली करने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम आती है आपको तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ प्रोसेस बताऊंगा कि आपने ओएमआर चैलेंज कैसे करना है, कैसे रिस्पॉन्स सीट को चेक करना है, टेली करना है ओएमआर से और एनटीए की आंसर सीट से। तो सबसे पहले आपको NTA NEET dot nic dot in की वेबसाइट पर विजिट करने के बाद में ओएमआर चैलेंज लिखा हुआ है लेफ्ट साइड में, ओएमआर चैलेंज पर क्लिक करेंगे। एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड देने के बाद में लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद में यहाँ साइड में ओएमआर चैलेंज लिखा है, उस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आपने ओएमआर चैलेंज पर क्लिक करेंगे आप तो click here to view your OMR answer sheet दिखाई देगा। तो यहाँ से आप अपनी रिस्पॉन्स सीट देख सकते हैं। इसमें click here for OMR challenge पर क्लिक करना है, तो इसको आप चैलेंज कर सकते हैं। ये आपकी ओएमआर व्यू हो जाएगी। इसको आप एक बार देख लें कि ये आपकी ही ओएमआर है क्या। ये चेक करने के बाद में आपने फिर से click here to view your OMR answer sheet पर क्लिक करना है। वहां आपको रिस्पॉन्स सीट मिल जाएगी। रिस्पॉन्स सीट से आपने ओएमआर को टेली करना है। इसके बाद एनटीए के आंसर की को टेली करते हुए आपने अपना स्कोर चेक कर लेना है। अगर आपके ओएमआर में कोई प्रॉब्लम आपको नज़र आ रही है तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी थी ओएमआर चैलेंज के बारे में जो एनटीए ने अभी डाल दी है। इसके बाद में जल्दी ही रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।